एक छोटी चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा आपको कि जैसे कहते हैं ना एस्टर एग वाली बात, तो एस्टर एग की तरह मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि इसके अंदर आप ये देखिए कि थार के साथ में ऊँट है और पूरा का पूरा जो थार डेजर्ट वाली फीलिंग है। गाड़ी के अंदर लोग बैठे हुए हैं और तीन लोग अगर जा रहे हैं तो हम इस पूरे स्पेस को बूट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। कि महिंद्रा थार जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर गाड़ी है, उसमें कौन कौन सी वो एसेसरीज़ है जो कि कंपनी आपको प्रोवाइड कराती है।
Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Ooh.
Hello everyone, welcome to our channel an expert ride. मैं हूं Gourav Kaviya और आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक और नया vlog. So as a SUV expert in Mahindra, मैं ऑटो वर्ल्ड प्रताप नगर जयपुर में जॉब कर रहा हूं और ये मेरा फ़र्ज़ बनता है आप सब लोगों को बताना कि महिंद्रा थार जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर गाड़ी है, उसमें कौन कौन सी वो एसेसरीज़ है जो कि कंपनी आपको प्रोवाइड कराती है। ये जो एसेसरीज़ इसमें लगी हुई है ये बहुत कम एसेसरीज़ है, बेसिक है, पर एटलीस्ट आप लोगों को आइडिया लगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो आपको क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट में मुझे बताएं कि बुश रेंजर की विंच किस किस ने यूज़ करी है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस गाड़ी के अंदर फ्रंट के अंदर ये जो बम्पर के ऊपर ये पूरी की पूरी प्लास्टिक की पीस लगा हुआ है, this is a part of accessory, जिससे कि बम्पर थोड़ा और रगेड फील देता है और बम्पर की थोड़ी और सेफ्टी हो जाती है। उसी के साथ के अंदर कोने के ऊपर इसके अंदर पार्किंग सेंसर्स आते हैं, इसमें नहीं लगे हुए हैं, मगर जो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स हैं उसकी वजह से हमें पार्किंग असिस्ट करने में आगे की तरफ बहुत हेल्प मिलती है। उसके बाद जो डार्क लॉर्ड एडिशन के जो बाकी पार्ट्स हैं वो मैं आपको थोड़े थोड़े बताता हूँ। फ्रंट के अंदर यहाँ पर एक ग्रिल के ऊपर ये लगता है, जिससे कि इसका जो लुक है वो एंग्री बर्ड ग्रिल जैसा आ जाता है। उसी के साथ के अंदर ये जो दो पीस हैं ये अंदर की तरफ लग जाते हैं पियानो ब्लैक के अंदर, जिससे कि इसकी ब्यूटी थोड़ी और एनहांस हो जाए। साथ ही में इसके ऊपर लगने का एक बग डिफ्लेक्टर आता है। सो बेसिकली बग डिफ्लेक्टर का रोल क्या होता है कि जितनी भी विंड आती है यहाँ पर वो ग्लास पे डायरेक्ट टच ना होकर ऊपर से निकल जाए, तो यहाँ पे बग डिफ्लेक्टर भी लगा होता है। तो आइए साइड में चलते हैं। DRLs के अलावा साइड के अंदर ये जो बम्पर दिख रहा है इसके अंदर ये जो वेंट लगी, ये जो लगे हुए हैं प्लास्टिक के पीसेस, इसकी वजह से गाड़ी पे एक तो मड नहीं आता, पानी नहीं आता और साथ के अंदर थोड़ा लुक भी इसका एनहांस हो जाता है। उसके साथ में जो साइड वाले व्हील आर्चेज हैं इनको और ज़्यादा रगेड लुक देने के लिए ये पीसेस आते हैं। इससे एक तो ये पूरा का पूरा व्हील आर्च प्रोटेक्शन हो जाता है और साथ के अंदर ये जो रबर वाले हैं ये थोड़ा सा एनहांस करते हैं इसकी पूरी ब्यूटी को। बोनट जो है उसके साथ के अंदर ये रबर वाले थोड़े पार्ट आ रहे हैं जिसमें क्रोम इंसर्ट लगा हुआ है, इससे ये थोड़ा लग्जरी फील दे रही होती है। और साथ ही के अंदर जो टच करने पर या कहीं पर भी आप जहाँ जा रहे होते हैं तो ये वो पीसेस होते हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी का ओरिजिनल पेंट भी प्रोटेक्ट हो जाता है। हमारे पास में जो इस वक्त ये वेरिएंट है, this is petrol manual hard top variant. So आगे हम चलते हैं। इसके अंदर ये वाला जो पार्ट है, अगेन ये जो क्रोम फिनिश है वो यहाँ फिनिश हो रहा है और साथ के अंदर ये पूरा का पूरा प्लास्टिक पार्ट है इस जगह को प्रोटेक्ट करने के लिए। जब हम थोड़ा आगे चलेंगे तो जो मिरर्स हैं हमारे साइड मिरर्स हैं, इनके ऊपर पियानो ब्लैक के अंदर ये एप्लिक्वीज और लगी हुई है जिसकी वजह से ये दोनों डिस्टिंग्विश हो रहे हैं टोन के अंदर। ये थोड़ा सा प्लास्टिक फील है और ये जो है पियानो ब्लैक एप्लिक्वी थोड़ा सा अलग फील दे रही है। जो फ्रंट के अंदर क्रोम फिनिश वाली लाइन चल रही थी, ये क्रोम फिनिश वाली लाइन पूरी की पूरी गाड़ी पे पीछे की तरफ चल रही होगी। अगेन ये हमारी बॉडी जो है इसको थोड़ा लग्जरी फील दे रहा है गाड़ी की, और साथ के अंदर जो प्रोटेक्शन है ऊपर की तरफ वो प्रोटेक्शन भी हो रहा है। ये क्रोम फिनिश पीछे तक भी जा रहा है। साथ के अंदर हमारे इस गाड़ी के अंदर लगे हुए हैं डोर जो वाइज़र, रेन वाइज़र जिन्हें हम कहेंगे वो, और रेन वाइज़र के अंदर भी क्रोम इंसर्ट लगा हुआ है पूरे के पूरे के अंदर। सो इसका डोर वाइज़र बेसिकली मुझसे लोग पूछ रहे होते हैं कि रेन वाइज़र क्यों लगवाएं। सो रेन वाइज़र का फ़ायदा क्या होता है कि अगर आपको एसी ऑन नहीं रखना और हल्के से अगर शीशे नीचे भी रखने हैं इन केस ऑफ रेनिंग, तो भी आप उनको ओपन रख सकते हैं, डायरेक्टली आपकी गाड़ी में पानी भी अंदर नहीं जाता और साथ के अंदर जो यहाँ पर रस्ट होने की कंडीशन बनती है वो भी नहीं बनती। सो हम पीछे की तरफ चलते हैं। जो फुटरेस्ट है हमारा ये कंपनी फिटेड है। इसके साथ के अंदर जो आगे की तरफ व्हील आर्च पे प्रोटेक्शन था वैसा का वैसा पीछे, आगे और पीछे इसके अंदर मड फ्लैप्स आते हैं लगे हुए। साथ के अंदर मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक और बहुत ब्यूटीफुल एलिमेंट इस गाड़ी के अंदर, जो इसके अंदर टायर्स आते हैं वो ऑल टेरेन टायर्स आते हैं। जो इसकी टायर की साइज़ है वो है हमारी 255 65 R18। हमको इस गाड़ी के अंदर पांचों अलॉय व्हील मिलते हैं और इस अलॉय व्हील पे आप देखेंगे एक बड़ा तरीके से बड़ा स्मार्टली प्ले करके थार लिखा हुआ दिख रहा है। जो पुरानी थार आ रही थी उसमें हमें लीफ स्प्रिंग मिल रहे थे सस्पेंशन, वो बहुत ज़्यादा स्टिफ हुआ करते थे, और आप नई वाली थार में देखेंगे इसके अंदर लिंक सस्पेंशन आता है जो कि इसकी राइड को बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल बना रहा होता है। साथ के अंदर आपको मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि इस गाड़ी के अंदर 18 इंच के जो व्हील साइज़ है वो इसको बहुत ज़्यादा ऑफ रोडिंग कैपेबल बना रहा होता है, ऑन रोड ऑफ रोड और जो हर्डल्स हैं उसको पूरा करने के लिए। तो आइए आप बात को आगे बढ़ाते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ इस गाड़ी के पीछे की तरफ। सो जो हार्ड टॉप है वो तो कंपनी फिटेड दे रही है, साथ में इसमें डीफॉगर भी दे रही है।
जो डिफॉगर है इसके साथ में मैं एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, जो इसकी लाइट है, इस एलिमेंट को और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाने के लिए इसमें पियानो ब्लैक एप्लिक भी लगी हुई है, जिससे कि इसका लुक और ज़्यादा एनहांस हो रहा है। हमारी जो थार है इसके अंदर पीछे का जो डोर है उसको खुलने का प्रोसेस हो गया कि एक तो नीचे वाला पार्ट है वो इस तरीके से खुल जाएगा और ऊपर वाले में हाइड्रोलिक्स लगे हुए हैं जिससे इस तरीके से हम खोल लेंगे। इसकी ब्यूटी क्या है कि जब हम कैंपिंग कर रहे हो और हमारा डोर बंद कर रखा हो तो भी हम अंदर से कोई भी चीज़ निकाल सकते हैं, रख सकते हैं। अगर हमारी कोई चीज़ जो हम कैरी कर रहे हैं वो अगर थोड़ी सी लंबी भी होगी तो भी हम इसको ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। तो इससे मल्टीपर्पज़ थिंग। साथ ही के अंदर मैं आपको बताना चाहूँगा जो पीछे इसमें दो सीटें दी हुई है, उन सीटों की एक और ब्यूटीफुल चीज़ क्या है कि इसके नीचे एक लैच आता है, उस लैच को आप खींच के इन सीट्स को फोल्ड कर सकते हैं। सो आप इस पूरे के पूरे जो बूट स्पेस है इसका और ज़्यादा यूटिलाइजेशन कर सकते हैं कि हम गाड़ी के अंदर लोग बैठे हुए हैं और तीन लोग अगर जा रहे हैं तो हम इस पूरे स्पेस को बूट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए आगे चलते हैं और बाकी और भी मैं आपको इसके अंदर क्रुक्स और फीचर्स बताता हूँ। पांचवा टायर हमारा पीछे यहाँ की तरफ स्टेपनी के लिए लगा। इसके नीचे की तरफ हमारे पास में रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आ गए और साथ में आफ्टर मार्केट एसेसरी में आया हमारे पास में एक रिवर्स कैमरा, जिसकी बहुत ज़्यादा यूज़ है इस केस के अंदर। फिर हम जब इधर की तरफ चले तो हमें 4x4 की बैजिंग दिखी। जो क्रोम इंसर्ट आगे की तरफ लगा हुआ था वो का वो क्रोम इंसर्ट पीछे की तरफ भी साथ में चल रहा है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर सीट कवर्स। सो इस गाड़ी के अंदर रेक्सिन के जो सीट कवर्स हैं वो बहुत ज़्यादा प्रीमियम फिनिश के अंदर बने हुए हैं और जो बकेट सीट है ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। ये मैनुअली हाइट एडजस्टेबल है, आगे पीछे आप इसको ले सकते हैं। और साथ के अंदर जो हमारा स्टीयरिंग है उसके ऊपर हमको ऑडियो कंट्रोल्स और क्रूज कंट्रोल दोनों के दोनों मिलते हैं। ये बहुत ज़्यादा सिंप्लिसिटी पे बेस्ड स्टीयरिंग है, मनूवर करने में बहुत आसान है। हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे पूरा का पूरा जो इंफोटेनमेंट सिस्टम आ गया, जिसके अंदर जितने भी ऑफ रोड और ऑन रोड पर्पज़ हमारे वो सारे के सारे सॉल्व हो रहे हैं। मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि जब आप थार काम में लेते हैं तो थार का इंटीरियर वाटरप्रूफ होता है। सो इन एनी केस अगर थोड़ी बहुत चीज़ें भी इधर उधर गिर जाती है तो आप इसको साफ़ कर सकते हैं। एक छोटी चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा आपको कि जैसे कहते हैं ना एस्टर एग वाली बात, तो एस्टर एग की तरह मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि इसके अंदर आप ये देखिए कि थार के साथ में ऊँट है और पूरा का पूरा जो थार डेजर्ट वाली फीलिंग है। इस तरीके से ही जब आप नीचे देखेंगे तो इसके अंदर जो प्लेट आती है जिस पे कितनी थार बिक गई, ये थार कौन सी है, जो बेसिक सारी चीज़ें वो लिखी हुई आती है। सो आप इमेजिन कर सकते हैं आप एक थार नहीं ले रहे, लाइफस्टाइल है वो पूरी की पूरी एक लाइफस्टाइल परचेज कर रहे होते हैं। एंड आप ज्वाइन करें जो भी हमारा नेक्स्ट एक्सपीरियंस होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप कमेंट करके बताइएगा। बहुत कम एसेसरीज मैंने इस वीडियो में कवर किए। अगर आप लोग इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे तो ही हम इसका अगला पार्ट लेकर आएंगे, जिसके अंदर हम इसके और एसेसरीज के बारे में बात करेंगे।
सो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़रूरी है चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑटो वर्ल्ड आएँ महिंद्रा थार की टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। Thanks for watching and stay healthy, stay happy.